नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आप सबको नया साल बहुत बहुत मुबारक। रंगीले रंगों, दिलकश तमन्नाओं और चुनौतियों के पहाड़ से टकराने के जज्बे का नाम यानी 2023। 2023 की चुनौतियाँ बस वही हैं, बिल्कुल वही हैं जो 2022 हमें सौगात में दे गया है। यानी 2022 ने 2023 के कंधे पर जो कुछ छोड़ा है वही एक तरह से खिलेगा हमारे आपके इस प्यारे देश में। और लोकतंत्र की चुनौतियाँ, हमारे आपके जीवन की चुनौतियाँ तकरीबन वही रहेंगी, या हो सकता है कि उससे कुछ इजाफा हो जाए उनमें। आइए झांकते हैं किस तरह का रहेगा 2023। 2023 की शुरुआत जिस पिच पर हुई है, जिस खबर के साथ हुई है, वह बता रहा है कि 2023 किस तरह का साल रहेगा। इसमें जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने नोटबंदी पर मुहर लगाई और कहा कि सरकार ने 8 नवंबर 2016 को जो कुछ किया वह सब कुछ देश हित में किया, उससे एक बात साफ हो गई है कि सुप्रीम कोर्ट modi सरकार के लिए लगातार अच्छे दिन लाता रहेगा 2023 में। अब देखिए जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने नोटबंदी पर अपनी मुहर लगाई, मेजॉरिटी फैसला दिया, हालाँकि इसमें विरोध का जो फैसला है उसे भी आप पढ़ लें, और बहुत से लोग, कम से कम अट्ठावन लोग जिनकी पिटीशंस थी, वे थोड़ी बहुत राहत महसूस कर लें कि चलो कम से कम हमारी चिंताओं को उन्होंने तवज्जो दी। लेकिन बात वही है कि मुहर कहाँ लगेगी, खूंटा कहाँ गड़ेगा। यह सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर बताया। 2022 में भी सुप्रीम कोर्ट कहाँ खड़ा था यह हम सब ने देखा था। जितने अहम फैसले थे, कम से कम modi सरकार के अहमकाना फैसलों को चुनौती देने वाले, उन सब में उसने modi सरकार का पक्ष लिया था। अब हम और आप यह सोच के क्या करेंगे कि जिस तरह से नोटबंदी की गई थी, जिन मुद्दों पर नोटबंदी की गई थी, जो ऐलान नोटबंदी पे किए गए थे, जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं इस समय, कि किस तरह से इस नोटबंदी के जरिए काला धन पकड़ा जाएगा, आतंकवाद खत्म हो जाएगा, किस तरह से इसके जरिए अर्थव्यवस्था में जितनी गड़बड़ियाँ हैं उसे कंट्रोल कर लिया जाएगा। हम और आप और पूरा देश, पूरा देश ही क्यों, पूरी दुनिया ने देखा कि तब से लेकर अब तक भारत की अर्थव्यवस्था में जो कैश फ्लो है वह पहले की तुलना में और बढ़ा। सिर्फ इतना ही नहीं, आज के अखबारों को भी अगर आप उठाएँ तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से आतंकवादी हमलों के निशाने पे कौन लोग आ रहे हैं। और अर्थव्यवस्था की तो जो बल्ले बल्ले है, जिस तरह से अर्थव्यवस्था उछाल मार रही है, जिस तरह से रोजगार बढ़ रहे हैं, यह सब हम आप महसूस कर रहे हैं। यानी RBI, reserve bank of India से लेके तमाम अर्थशास्त्री उस समय भी जो चिंता जाहिर कर रहे थे और उन्होंने खुलकर जो बात सामने रखी थी, जो साबित भी हुई कि नोटबंदी से वह सब कुछ हासिल नहीं हुआ जिसका दावा किया गया था, लेकिन मिलॉर्ड तो मिलॉर्ड है और मिलॉर्ड ने सरकार के पक्ष में एक बार फिर अपनी मुहर लगाकर 2023 का एजेंडा सेट कर दिया है। इसी के साथ-साथ 2023 अनेक वजहों से बहुत अहम है, जिसमें सबसे बड़ी बात यह कि इसमें नौ राज्यों में चुनाव होने हैं और 2024 यानी आम चुनाव का भोंपू बजना है। बजना है नहीं, बजना शुरू हो गया है, जिसकी आहट हम 2022 से महसूस कर रहे हैं। 2023 में जिन राज्यों में चुनाव होने हैं, karnataka, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, नागालैंड, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम, इन राज्यों में जो चुनाव हैं, इसके लिए जिस तरह की तैयारी शुरू हुई है, उसमें कुछ राज्य जो उत्तर भारत के राज्य हैं और खास तौर से जो karnataka है, वहां पर जिस तरह की खबरें आ रही हैं, उसमें एक बात बहुत साफ है कि यहां पर बड़े पैमाने पर नफरत, नफरत और नफरत एक बड़ा एजेंडा बनेगा। और यहां पर हमें नहीं भूलना चाहिए कि karnataka में जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, वहां लंबे समय से एक लंबा क्रम है, क्रोनोलॉजी है, जो एक के बाद एक ये स्थापित कर रही है कि भाजपा की सरकार बहुत गहरे भ्रष्टाचार के दलदल में फंसी हुई है। मैं यहां जिक्र सिर्फ इस शख्स का नहीं कर रही हूं जिनकी फोटो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। इन्होंने नए साल में आत्महत्या की और आत्महत्या करते हुए जो नोट लिखा उसमें साफ लिखा कि भारतीय जनता पार्टी, इसके नेता, इसके विधायक किस तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और उनका जीना मुहाल कर रखा है। और जो हाल है karnataka का, उसमें हम सब जानते हैं कि ना ये पहली आत्महत्या है किसी ठेकेदार की और शायद ना ही ये आखिरी आत्महत्या होगी, क्योंकि भ्रष्टाचार का जो दलदल है उससे निकालने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने जो दो चाल चली है, जो दो दांव चले हैं, वे बहुत साफ हैं, सामने हैं सबके। जिस तरह से वहां आरक्षण का दांव चला गया, जिसे खुद गृह मंत्री अमित शाह बहुत बड़े पैमाने पर पेश करने की तैयारी में दिखाई देते हैं karnataka में, और इसके साथ-साथ जिस तरह से वहां पर नफरती ब्रिगेड को उतारा गया, उससे ऐसा लगता है कि 2023 में karnataka में बड़े पैमाने पर मतदाताओं का ध्यान डाइवर्ट करने के लिए अनगिनत चीजें होंगी। एक तरफ देश चुनाव की तैयारी में है, वहीं आपका और हमारा स्वागत करने के लिए 2023 में सबसे बड़ी तैयारी कर रखी है महंगाई ने। जी हाँ, महंगाई हमारे आपके लिए नई नहीं है। हम सब जानते हैं कि देश की बहुसंख्य आबादी को, यानी मेजॉरिटी को, महंगाई की मार झेलने की आदत ही सी हो गई है। अब सिलेंडर महंगा हो, कमर्शियल सिलेंडर महंगा हो, दूध घी महंगा हो, घी प्रति किलो सिर्फ और सिर्फ पचास रुपए बढ़ जाए, दूध चार रुपए पांच रुपए बढ़ जाए और पेट्रोल डीजल बढ़ता ही जाए, इससे हम और आप तमाम लोग जो देशभक्त हैं उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। देश में इसकी वजह से कुपोषण बढ़ जाए, बड़े पैमाने पे जो गरीब जनता है, मेहनतकश जनता है, उसे पौष्टिक खाने को ना मिले। लेकिन ये सब चीजें हमारे आपके लिए और हमारी संसद और विधानसभाओं के लिए कहीं से भी चर्चा का विषय नहीं बनती। और बेरोजगारी, मुझे लगता है कि अधिकांश नौजवान यह भूल चुके हैं कि बेरोजगारी जैसा कोई शब्द भी होता है। वरना देखिए सरकारी आंकड़ों के हिसाब से 2022 जो अभी खत्म हुआ, उसमें जो महंगाई की दर है वह आठ दशमलव तीन जीरो फीसदी हो गई। और अगर उसमें शहरी बेरोजगारी का आप आंकड़ा उठाएं तो वह दस दशमलव नौ छह फीसदी हो गई। शायद यहाँ ग्रामीण इलाके में जो नरेगा को लेकर लोग संघर्ष कर रहे हैं, बड़े पैमाने पे नरेगा थोड़ा बहुत ही सही रोजगार दे पा रहा है, यह वजह होगी कि ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी का दर इतना नहीं बढ़ा। लेकिन शहरों में जो बेरोजगारी है और जिस तरह से यह बेरोजगारी बड़े पैमाने पे नौजवानों को निराश कर रही है, परेशान कर रही है, यह सिलसिला 2022 से लेकर 2023 तक और अगर अच्छे दिन यूँ ही कायम रहे तो शायद 2024 तक या उसके बाद भी भारत की नई हकीकत बनी रहेगी, जहाँ पर हमारे पास सबसे बड़ी संख्या में बेरोजगारों की फौज होगी। 2023 कितना अच्छा रहेगा, कितने अच्छे दिन आएँगे, इसका एक एग्जाम्पल, एक बानगी 2022 को लेकर जो सपने बांटे गए थे उन्हें दोहराने से मुझे लगता है आपको और हमको दोनों को फील गुड हो जाएगा, हमें अच्छा महसूस होगा। अब यह तो नहीं कहा जा सकता कि छाती छप्पन इंच तक फूलेगी या और ज्यादा फूलेगी, लेकिन जो सपने बांटे गए थे उन्हें दोहराना, उनकी जुगाली करना बहुत जरूरी है। मिसाल के तौर पर देखिए 2022 के बारे में, और ये सारे दावे जो मैं आपके साथ साझा कर रही हूँ, शेयर कर रही हूँ, ये मेरे दावे नहीं हैं, ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के दावे हैं जो उन्होंने इस देश को बेचे नहीं, बांटे थे। आइए जरा दोहराते हैं कि 2022 में हमारी इस महान अर्थव्यवस्था को कितना होना था, कहाँ तक बढ़ना था। बकौल प्रधानमंत्री नरेंद्र modi 2022 में भारत की अर्थव्यवस्था 5 ट्रिलियन डॉलर होने वाली थी। 2022 में हर किसान की कमाई दोगुनी दुगनी हो जानी थी। 2022 में हर भारतीय के पास अपना घर होना था। 2022 में हर घर में 24 घंटे 24 इंटू सेवन बिजली होनी थी। 2022 में बुलेट ट्रेन भारत की सबसे बड़ी हकीकत होनी थी। मामला सिर्फ भारत तक ही नहीं, 2022 में जो हमने सपने मिले थे, हमें बेचे या बांटे गए थे, उसमें भारत अंतरिक्ष में अपने एस्ट्रोनॉट भेजने वाला था। अब ये कुछ दावे हैं, इन्हें इनके सामने आप टिक और क्रॉस लगाकर समझ सकते हैं कि 2022 में आपको हमको क्या कुछ मिला। इसी के साथ साथ हमें ये नहीं समझना चाहिए कि 2023 के लिए कोई दावा नहीं है। 2023 के लिए प्रधानमंत्री जी ने, उनकी सरकार ने एक घोषणा की है कि देश के इक्यासी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन बांटा जाएगा। और इसमें क्या गोरख धंधा किया गया है, क्या घोटाला किया गया है या घोटाला करने की कोशिश है, इसके बारे में विश्वविख्यात अर्थशास्त्री जॉन द्रेज ने जो चिंता जाहिर की है उसे हमें और आपको समझना जरूरी है, क्योंकि भोजन के अधिकार के तहत जो राशन तमाम गरीब वंचित समाज को मिलता है, वह सब कुछ इसी में मिला दिया गया है। और यह गड़बड़ घोटाला जिस पर कहीं से कोई चर्चा नहीं है, देश के तमाम नागरिक उसकी मार 2023 में झेलने जा रहे हैं। आइए मेरे साथ देखिए इन दो तस्वीरों को। यह दो तस्वीरें चुनौती और जज्बे को समेटे हुए हैं। 2023 में भारतीय लोकतंत्र के लिए क्या चुनौतियाँ हैं और किस तरह से उन चुनौतियों के बरक्स जज्बे को रख सकता है भारतीय नागरिक, इसकी एक छोटी सी झलक इन तस्वीरों में दिखाई दे रही है। इसमें आपको नजर आ रहे हैं umar khalid. जी हाँ, वही umar khalid जिनको लंबे समय से निशाने पर ले रखा है, जो जेल में बंद हैं, जिनके ऊपर आरोप लगाया गया है कि उन्होंने दिल्ली को जलाने की साजिश जो रची गई थी उसमें शिरकत की। लेकिन जानने वाले लोग जानते हैं कि क्या वजह है umar khalid के जेल में होने की। हम सब जानते हैं कि उन्होंने किस तरह से अमन के लिए भाषण दिए, अमन के लिए कोशिश की, खुद दिल्ली में जब दिल्ली जल रही थी, जलाई जा रही थी। उन्हें जेल से एक हफ्ते के लिए बाहर आने की इजाजत मिली, बहन की शादी थी। और ये जो तस्वीर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, जो जज्बा आपको दिखाई दे रहा है, वह तब का है जब वह एक हफ्ते के बाद वापस जेल जा रहे हैं। उनकी जो मुस्कुराहट है, आंखों में जो चमक है, वह बता रही है कि भारतीय नागरिक आज भी भारतीय लोकतंत्र में गहन विश्वास रखता है। और दूसरी फोटो देखिए, इसी से उत्तराखंड के हल्द्वानी में गफूर कॉलोनी में हजारों लोगों ने नई जनवरी, पहली जनवरी का स्वागत किया। कड़कड़ाती ठंड में सड़कों पर समय बिताया। वजह वजह बहुत साफ, इस पूरी बस्ती को उजाड़ा जा रहा है। यहाँ पर जो नागरिक रहते हैं उनका कहना है, उनका दावा है, उन्होंने लंबी लड़ाई लड़ी कि कई दशकों से वे वहां रह रहे हैं। यहाँ पर सरकारी स्कूल भी हैं, सरकारी सुविधाओं से पूरी तरह से लैस यह इलाका, वहां का हाई कोर्ट घोषित करता है कि यह रेलवे का इलाका है और चार हजार तीन सौ पैंसठ घरों को तोड़ने का फैसला दिया जाता है। ये तमाम लोग जो सड़कों पर हैं, जो संघर्ष कर रहे हैं, जो नारे लगा रहे हैं, जो अपने जीवन के हक की गारंटी की मांग कर रहे हैं, दरअसल यह दिखा रहे हैं कि भारतीय नागरिक पहली जनवरी को कहाँ खड़ा है। यह सिर्फ एक इलाका नहीं है, दरअसल यह पूरे हिंदुस्तान की तस्वीर है, जिसकी तस्दीक भारत जोड़ो यात्रा भी करती हुई दिखाई देती है, जो कल से फिर शुरू हो रही है अपना सफर कश्मीर पर पूरा करने के लिए। और शायद सड़कों पर उतरे बिना भारतीय लोकतंत्र को बचाना कितना मुश्किल है, यह बात जितनी जल्दी जो हमारा पॉलिटिकल क्लास है, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, राजनीतिक दल हैं, वह समझ जाएं उतना ही बेहतर रहे, क्योंकि शायद अपने हक और अपने जीवन के लिए संघर्ष करने वाला भारतीय नागरिक यह बात बहुत पहले जान चुका है। शुक्रिया।